तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं परचेज प्रोसेस की। दोस्तों जी हाँ, मैं पहले भी परचेज प्रोसेस के कई वीडियोस बना चुका हूं। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं परचेज प्रोसेस के कंप्लीट प्रोसेस और कंप्लीट नॉलेज की। दोस्तों परचेज प्रोसेस कैसे बनता है, क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात करें तो हमारे पास परचेज प्रोसेस का सबसे पहला स्टेप होता है जिसमें आप ऑर्डर प्लेस करते हैं। तो ऑर्डर प्लेस करने पर आपको कई सारी जानकारी जरूरी है देना, जैसे कि आप लोग जब ऑर्डर प्लेस करते हैं तो आपको देना होगा वो डेट जिस दिन आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। दूसरा आपको बताना होगा डिलीवरी, कितने दिन में आप लोग डिलीवरी कर देंगे। तीसरा आपको बताना होगा ऑर्डर नंबर, और चौथा आपको बताना होगा वो प्रोडक्ट जो आप लोग मंगवा रहे हैं ऑर्डर से। तो ये सारी चीजें मैंडेटरी होती हैं ऑर्डर देते समय। दूसरा, जब आप ऑर्डर प्लेस कर देते हैं तो उसके बाद आता है सेकंड स्टेप, और वो होता है Receipt Note. अब Receipt Note में क्या डिटेल्स होती है, जिसमें आप सबसे इंपॉर्टेंट डिटेल्स होती है ट्रैकिंग नंबर, और ट्रैकिंग नंबर ऑर्डर का ही पिकअप होता है। साथ में यहां पर एक नया नंबर भी जनरेट किया जाता है जिसे बोलते हैं चालान नंबर, रेफरेंस नंबर या Receipt Note नंबर। तो आपको यहां पर यह मेंशन करना पड़ता है। साथ ही बात करें अगली इंफॉर्मेशन की जो कि होती है Rejection Out. और Rejection Out कैसे बनता है, जब आपका प्रोडक्ट कोई भी बिल बनने से पहले रिजेक्ट हो जाए। अगर आपका बिल ना बने और बिल से पहले ही कोई प्रोडक्ट आपका डिफेक्टिव हो और आपको उसे वापस करना है तो आपको उसकी एंट्री Rejection Out के अंदर करनी होगी। साथ ही बात करें तो अब परचेज की बात करें, फाइनली सारी एंट्रीज होने के बाद आपको फाइनल परचेज करनी है और उसमें सारी एंट्री एक्सेप्टेबल होगी, जैसे कि परचेज ऑर्डर, उसके बाद Receipt Note और उसके बाद Rejection Out. ये सारे प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप अपना परचेज प्रोसेस कंप्लीट करेंगे और फाइनली आप अपना परचेज बिल तैयार करेंगे जिसमें सारी एडजस्टमेंट हो चुकी होगी। एंड फाइनल, अगर मान लीजिए कि परचेज होने के बाद भी आपका कोई प्रोडक्ट डिफेक्टिव हो जाता है तो उस केस में आपको Debit note में एंट्री करनी होगी, और वो Debit note का मीनिंग क्या होता है, उसे बोलते हैं परचेज रिटर्न। यानी आप अपनी परचेजेस को वापस करना चाहते हैं, परचेज को रिटर्न करना चाहते हैं, तो आपको एंट्री पास करनी होगी परचेज रिटर्न के अंदर। दोस्तों ये सारी जानकारी आप लोगों को एक एक स्टेप से मिलेगी इस वीडियो में। आप लोग को वीडियो को कंप्लीट देखना है, आपको कंप्लीट नॉलेज चाहिए तो आप लोग स्टेप बाय स्टेप वीडियो को सीखिए। बहुत सारी नॉलेज आपको इसमें जरूर मिल जाएगी और बहुत सारे क्वेश्चंस भी आप लोगों को करने के लिए इस वीडियो में मिलेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं ये प्रोसेस। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक, आप देख रहे हैं guide of mad चैनल। तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए guide of mad चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
तो दोस्तों चलिए बात करते हैं आज का वीडियो, और आज के वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं आइए देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आज देखिए, आज के वीडियो में हम लोग ये कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाले हैं। इसमें पांच स्टेप्स होते हैं और मैं आपको बताना चाहूंगा वो पांच स्टेप्स क्या होते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। और इसमें सबसे पहला स्टेप जो हम लोग करने वाले हैं वो है ऑर्डर। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग एक ऑर्डर प्लेस करेंगे। अब ऑर्डर प्लेस करते समय हमें क्या-क्या चीज की रिक्वायरमेंट्स होती हैं ये आप लोगों को बहुत सावधानी से फिल करनी है। तो दोस्तों देखिए, हमने एक ऑर्डर दिया, Abhishek garment place a purchase order to Bombay Dyeing. Bombay Dyeing को एक ऑर्डर प्लेस किया और कब प्लेस किया हमने, वो 1/9/2020 को ऑर्डर प्लेस किया, जिसमें एक ऑर्डर नंबर आपको गिवन है जो कि है Abhishek slash P O slash zero zero one. This is your order number. और अब एक टाइम आया कि डिलीवरी का भी टाइम उसमें बता दिया गया कि आप 31 दिन में डिलीवरी कर सकते हैं। साथ ही आपको यह भी बता दिया गया कि उसमें क्या-क्या प्रोडक्ट्स आप डिलीवर करने वाले हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं हम लोग tally prime पर और इसे कैसे करेंगे। सबसे पहले हम लोग जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर पर, और अगर हमें ऑर्डर करना है तो ऑर्डर करने के लिए सबसे पहले आपको प्रेस करना होगा यहां पर F10, और F10 press करने के बाद आप देखेंगे यहां पर जो जो वाउचर आपके एक्टिवेटेड हैं वो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसमें कहीं पर भी आपको order voucher नहीं दिखाई दे रहा है। तो आपको क्या करना होगा, आपको शो इन एक्टिव वाउचर पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर आपको एक नए ऑप्शंस मिल जाएंगे और उसमें आपको परचेज ऑर्डर का भी ऑप्शन दिखाई देगा जो कि अभी इनएक्टिव हो रखा है, यानी डिसेबल हो रखा है। बस आपको क्या करना है, आपको प्रेस करना है एंटर, और जैसे ही आप प्रेस करेंगे एंटर आप देखेंगे ये ऑर्डर एक्टिवेट हो जाएगा और इसे यस करते ही आप देखेंगे एंटर करते ही आपका जो है ऑर्डर खुल जाएगा। और अब आपको सबसे पहले यहां पर डेट डालनी है जो कि है 1 सितंबर, और 1 सितंबर डेट डालने के बाद आप पार्टी का नाम बताएंगे जो कि है आपकी बॉम्बे डाइंग। तो यहां पर ऑल्ट सी के साथ आप पार्टी क्रिएट कर लीजिए बॉम्बे डाइंग, और बॉम्बे डाइंग पार्टी लेने के बाद आप बताएंगे जो पार्टी है आपकी वो कहां की है। तो यहां पर हम पार्टी ले लेते हैं क्योंकि ये पार्टी परचेज की पार्टी है, तो यहां पर एक क्रेडिटर बनेगी और कोई डिटेल मेरे सामने नहीं है तो मैं इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लूंगा। उसके बाद ये एक स्क्रीन खुलेगी ऑर्डर डिटेल वाली, इसमें भी आपको कोई डिटेल नहीं फिल करनी है क्योंकि गिवन है नहीं आपके पास। कंट्रोल ए इस स्क्रीन पर भी कर सकते हैं। अब जो जैसे ही आप लोगों ने कंट्रोल ए किया, बॉम्बे डाइंग लिया, उसके बाद आपको यहां पर फिल करना है ऑर्डर नंबर। अब दोस्तों ऑर्डर नंबर क्या है, सिंपल सी बात है कि अगर आप ये ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं तो आपको ऑर्डर नंबर तो डालना ही पड़ेगा, और यहां पर ऑर्डर नंबर जो आपको गिवन है वो है Abhishek slash P O P O purchase order that is zero zero one, यानी पहला ऑर्डर है तो यहां पर slash P O slash zero zero one enter करने के बाद आपको यहां पर परचेज लेजर यानी परचेज अकाउंट लेना है। उसके बाद आप आइटम बताएंगे जो कि आपके आइटम है फैब्रिक फॉर शर्ट। तो यहां पर आपके पास फैब्रिक फॉर शर्ट नहीं बना हुआ है, आपको यहां पर फैब्रिक फॉर शर्ट बनाना पड़ेगा। तो यहां पर हम फैब्रिक फॉर शर्ट बना लेते हैं, लेकिन ये जो शर्ट आइटम है वो आपका मीटर में बनेगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं मीटर का सिंबल मेरे पास ऑलरेडी है।
और जीएसटी की बात अभी कुछ नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग कंट्रोल ए कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको देना है ड्यू ऑन में जो पीरियड है, डिलीवरी का पीरियड, और डिलीवरी कितने दिन में करनी है आपको, 31 दिन में। और जो गोडाउन आपको लेना है वो मेन लोकेशन लेना है, क्योंकि अगर आपको गोडाउन नहीं गिवन है तो आप मेन लोकेशन से काम चला सकते हैं। उसके बाद आपको क्वांटिटी पूछी है कि कितना ऑर्डर आपको प्लेस करना है, तो 650 क्वांटिटी है और साथ में रेट भी पूछा है तो रेट बताइए 250 है। उसके साथ साथ आप एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद नेक्स्ट लाइन में आएंगे दूसरे प्रोडक्ट्स के लिए, और दूसरा प्रोडक्ट है फैब्रिक फॉर ट्राउजर, जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर फैब्रिक फॉर ट्राउजर आप यहाँ पे लिख देंगे और इसको भी आप मीटर के अंदर रखेंगे और इसी के साथ साथ इसको भी कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर देंगे। डिलीवरी पीरियड इसका भी 31 दिन है और लोकेशन इसका भी मेन लोकेशन है। क्वांटिटी आप बताएंगे 450 और 450 बताने के बाद आपको बताना है 390 का रेट। दोस्तों इस तरीके से ये एंट्री हमारी फाइनल हो गई है, तो इसे एक्सेप्ट कर देंगे और ये ऑर्डर जो है आपकी तरफ से कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों अब क्या करना है, हमने ऑर्डर तो प्लेस कर दिया है, लेकिन साथ में अब हमें बात करनी है अगले पॉइंट की, और अगले पॉइंट में हमें ऑर्डर को रिसीव करना है। क्योंकि ऑर्डर को रिसीव करना है तो रिसीव करते समय हम लोगों को जरूरत पड़ेगी एक चालान नंबर की, जो कि मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों चालान नंबर इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि ऑर्डर नंबर को, जिसे हम रेफरेंस नंबर भी बोलते हैं, जिसे हम Receipt Note नंबर भी बोलते हैं, तो यहां पर हम लोग इसको कई नामों से बुलाते हैं, चालान नंबर, रेफरेंस नंबर या Receipt Note नंबर। अब क्योंकि आपको ऑर्डर मिला है, इसी ऑर्डर के अगेंस्ट में आपने ये रिसीव किया है, तो यहां पर आपको फिर से प्रेस करना होगा F10 और Receipt Note को भी अनेबल करना पड़ेगा आपको। तो शो इनएक्टिव वाउचर पे करिए क्लिक, और क्लिक करने के बाद आप यहां पर Receipt Note देख रहे हैं जिसका शॉर्टकट ऑल्ट एफ नाइन है। एंटर कीजिएगा और एंटर करने के बाद ये हो जाएगा एक्टिवेट, और एक्टिवेट करते ही आपको यहां पर सबसे पहले तो डेट डालनी है और डेट आपकी है 2/9, और उसके बाद रेफरेंस नंबर जो कि मैंने आपको बताया कि चालान नंबर ही होता है, तो यहां पर आपको रेफरेंस नंबर दिया हुआ है B D slash D N slash zero three six, तो यहां पे रख देंगे B D slash D N slash zero three six आपने लिखा। उसके बाद आप एंटर करेंगे एंड then आप यहां पे देखेंगे नेक्स्ट जो पार्टी का नाम है वो बॉम्बे डाइंग है, और जैसे ही पार्टी का नाम बॉम्बे डाइंग लिया आप यहां पर Select कर लीजिए, क्योंकि आपको ऑर्डर ट्रैक करना पड़ेगा क्योंकि प्रीवियस ऑर्डर के अगेंस्ट में ये बिल, अ, रिसीव होगा, तो पूरा का पूरा Receipt Note आपका बनेगा उसी ऑर्डर के अगेंस्ट में जो कि आपने पहले दिया था। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे ऑर्डर दिख रहा है और एंटर कीजिए। एंटर करने के बाद इसको भी एंटर करते हुए आप एक्सेप्ट कर दीजिए। दोस्तों जैसे ही एंटर करते हुए एक्सेप्ट करेंगे, इस स्क्रीन पर भी आपको कंट्रोल ए करना है और आप देख सकते हैं पूरा का पूरा ऑर्डर आपके सामने है। आपको without any changing the details, आपको बिना किसी चेंज किए, क्योंकि आपके रिसीव करते समय आपको कोई बदलाव नहीं दिखाई दे रहा, तो आपको एंटर करते हुए बिना किसी चेंज के साथ इसे एक्सेप्ट कर देना है। अब दोस्तों आपने इसे बिना किसी चेंज के साथ तो एक्सेप्ट कर दिया है, लेकिन अब क्या करना है अगले पॉइंट में बात करते हैं। दोस्तों ये हो गया हमारा Receipt Note. Receipt Note करने के बाद आपको इस ऑर्डर में कुछ डिफेक्टिव प्रोडक्ट निकल गया और बिल बनने से पहले कोई भी प्रोडक्ट अगर डिफेक्टिव हो जाए तो उसके लिए आपको देना होता है Rejection Out. तो दोस्तों Rejection Out के लिए भी आपको वही करना होगा, F10, और F10 press करने के बाद आप यहां पर आएंगे शो इनएक्टिव वाउचर, इसमें आप Rejection Out को भी अनेबल कर देंगे। एंटर करते ही Rejection Out भी अनेबल हो जाएगा और इसमें आप तारीख बताएंगे कि रिजेक्शन आप किस दिन कर रहे हैं। तो हम लोग 1/10 को रिजेक्शन कर रहे हैं तो यहां पर हम लोग 1/10 ले लेंगे और पार्टी का नाम क्योंकि बॉम्बे डाइंग है तो यहां पर हम लोग बॉम्बे डाइंग ले लेंगे और नेम ऑफ आइटम में हम क्या रिजेक्ट कर रहे हैं ये बता देंगे। तो फैब्रिक फॉर शर्ट है जो हम रिजेक्ट कर रहे हैं, तो यहां पर फैब्रिक फॉर शर्ट लीजिए और ऑर्डर को ट्रैक कीजिए जो कि आपने दिया था। तो आपने जो रिसीव किया है वो ट्रैक कर लीजिए और ट्रैक करने के बाद आप बता दीजिए कि कितनी क्वांटिटी आपने वापस की है। 650 की क्वांटिटी आपके पास आई थी, लेकिन आपने जो रिजेक्ट किया है आप देख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर तो डिफेक्टिव 20 मीटर ही है, तो 20 मीटर डिफेक्टिव होने की वजह से आपने उसे वापस कर दिया और एंटर करते हुए इसे एक्सेप्ट कर दीजिए। तो ये हो गया आपकी वापसी। उसके बाद आप देखिए जो अब आपके पास फाइनल बचा हुआ है उसका आप रियल में बिल बना लेंगे। तो दोस्तों चलते हैं यहां पर जो भी आपके पास फाइनल बचा उसका हम लोग रियल में बिल बना लेते हैं। तो यहां पर चलते हैं और यहां पर आप लोग तारीख बताएंगे कि बिल किस तारीख को बना रहे हैं। तो बेसिकली सेम तारीख है और F9 यानी परचेज की एंट्री आप करना चाह रहे हैं तो परचेज करते हैं और परचेज में इनवॉइस नंबर आपको दे रहा है यहां पर B D slash zero four nine. Enter करेंगे और जैसे ही बॉम्बे डाइंग Select करेंगे आपको ऑर्डर Receipt Note नंबर दिखाई देगा। तो आप इसे ट्रैक कर लेंगे क्योंकि इसी के अगेंस्ट में आप ये, अ, पूरा का पूरा परचेज बिल बना रहे हैं। एंटर कीजिए और आप देखिए जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपकी सारी डिटेल्स ऑटोमेटिकली आ जाएंगी कि आपने रिसीव किस दिन किया था, आपने ऑर्डर कब दिया था। एंटर करते हुए इसे एक्सेप्ट करेंगे और आप देखेंगे कि आपका पूरा का पूरा ऑर्डर ट्रैक आ चुका है after adjustment of 20 metre fabric for shirt. आप देख सकते हैं 20 मीटर जो डिफेक्टिव था वो एडजस्ट होने के साथ साथ आपको यहां पे दिखाई भी दे रहा है। ठीक है ना दोस्तों। अब बात करते हैं यहां पर सिंपल तरीके से इसे एंट्री को एक्सेप्ट करेंगे और फाइनली न्यू रेफरेंस के अगेंस्ट में एक बिल Create कर देंगे। तो ये आपका एक परचेज हो गया। अब दोस्तों होगा क्या, ये पार्टी हमारी Create हो चुकी है, क्रेडिटर ये बन चुकी है, लेकिन बात यहां पर सिंपल सी है कि अगर मान लीजिए डिफेक्टिव फिर निकल जाता है आपके पास से, तो आपने अभी पार्टी ने अभी पेमेंट तो की नहीं है, तो सीधी, सीधी सी बात है कि अगर पार्टी अगर फिर भी रिटर्न कर देती है तो इस बार बिल बनने के बाद कोई रिटर्न होता है तो उसे बोलते हैं Debit note. तो इस केस में पार्टी को Debit note बनाना पड़ेगा, तो F10 press करेंगे और आप Debit note का फीचर पहले से ही ऑन होता है, बस आपको लेना है क्योंकि Debit note का सिंपल सा मीनिंग होता है, इसमें सिंपल इंटरेस्ट नहीं लेना है तो नॉट एप्लीकेबल लीजिएगा। और Debit note का सिंपल सा मीनिंग होता है परचेज रिटर्न।
क्योंकि सेल्स रिटर्न नहीं करना आपको, परचेज रिटर्न करना है। और आपने लास्ट वीडियो में देखा होगा कि मैंने Debit note को इस्तेमाल किया था इंटरेस्ट को इंक्रीज करने के लिए, इंटरेस्ट को लगाने के लिए, लेकिन आज मैं इसे यूज कर रहा हूं सामान को वापस करने के लिए। तो बेसिकली ये एक परचेज रिटर्न है, तो आपको इस तरीके से करना है। तारीख बताइए, तारीख क्या है, दो तारीख, तो यहां पर इनवॉइस की डेट दो तारीख है और पार्टी का नाम बॉम्बे डाइंग है। यहां पे ट्रैकिंग कुछ भी नहीं करना आपको, ट्रैकिंग कुछ भी नहीं करना मैंने आपको बोला, क्योंकि अब आपका लिंक सारा का सारा ऑर्डर से नहीं बिल से है। तो बिल कहां पर है, जहां पर भी बिल ट्रैकिंग का पॉइंट मिलेगा हम लोग ट्रैक कर लेंगे। और यहां पर जो रिजेक्ट कर रहे हैं हम लोग वो फैब्रिक फॉर ट्राउजर है, तो fabric for trouser not applicable लेंगे, नॉट एप्लीकेबल लेंगे और मेन लोकेशन से आप फैब्रिक फॉर ट्राउजर 10 मीटर रिजेक्ट कर देंगे, जो कि तीन सौ नब्बे रुपए के हिसाब से आपका रिजेक्ट हो जाएगा। और इस तरीके से आप ये एंट्री करेंगे। जब आप एंट्री को एक्सेप्ट कर रहे होंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन खुलेगी जिसमें आपको अगेंस्ट रेफरेंस लेना है। दोस्तों ये स्क्रीन आपकी तभी खुलेगी जब आपने परचेज के टाइम पर न्यू रेफरेंस लिया होगा। तो एंटर कीजिए और इसे एक्सेप्ट कर दीजिए। ये हो गया आपका पांच स्टेप का प्रोसेस। दोस्तों ये एक सिंपल प्रोसेस था, आपको पांच स्टेप करने हैं और इसी तरीके से आप ये सारी एंट्रीज करेंगे। तो चलिए अब मैं इन एंट्रीज को कर कर आपको दिखाता हूं और सारी एंट्री का इफेक्ट आप लोग एक एक करके चेक करते चले जाइए। दोस्तों अब थोड़ा सा फास्ट मोड में आते हैं और हम लोग इन एंट्रीज को करके देखते हैं। तो चलिए फास्ट मोड स्टार्ट करते हैं और आपको सिखाते हैं आने वाली एंट्रीज, क्योंकि ये सारी की सारी एंट्रीज ऑर्डर से रिलेटेड हैं। तो आइए पांच स्टेप्स करने हैं। तो सबसे पहले चलिए सबसे पहली एंट्री परचेज ऑर्डर, तो उसके लिए आप F10 प्रेस करेंगे और यहां पर आप परचेज ऑर्डर देख पा रहे हैं। तो यहां पर परचेज ऑर्डर की शॉर्टकट भी आप लोग रिमाइंड कर सकते हैं। तारीख बताइए किस तारीख को है, तो यहां पर आपको एक दस को ऑर्डर प्लेस करना है, एक दस को ऑर्डर प्लेस करना है। पार्टी का नाम मोदी इंडस्ट्री, आपकी पार्टी क्रिएटेड है ऑलरेडी, आप बस Select कीजिए control A and then control A. Order number आपको दूसरा देना है, तो यहां पर आप लोग लिख देंगे अभिषेक, और ऑर्डर नंबर दूसरा है तो यहां पर आपको बताना होगा अभिषेक और अभिषेक स्लैश पी ओ स्लैश जो है आपका जीरो जीरो टू। और परचेज लेने के बाद आप यहां पर बताएंगे कि ऑर्डर क्या कर रहे हैं, तो यहां पर डेनिम फैब्रिक परचेज कर रहे हैं आप, तो डेनिम फैब्रिक पर प्रोडक्ट आपका बना हुआ है। आप इकतीस दिन का टाइम लीजिए और मेन लोकेशन लेने के बाद आप बताइए कितनी क्वांटिटी है, तो यहां पर आपके पास चार सौ जो है आपकी क्वांटिटी है और चार सौ क्वांटिटी होने के साथ साथ आपको क्या करना है, यहां पे रेट बताना है कि किस रेट से आप इसे ले रहे हैं। तो तीन सौ सत्तर का रेट है और 370 का रेट लेने के साथ साथ आप यहाँ पर 370 का रेट लेने के साथ साथ आप यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, एंटर कीजिएगा और एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं। दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं अगला प्रोडक्ट। जो अगला प्रोडक्ट है हमारा वो कौन सा है, फैब्रिक फॉर शर्ट। तो यहाँ पर फैब्रिक फॉर शर्ट हम ले लेंगे और इसमें भी आप 31 दिन का टाइम दे देंगे और साथ में आप मेन लोकेशन लेने के साथ साथ आप क्वांटिटी बताएंगे कितनी क्वांटिटी आप सप्लाई कर रहे हैं, 600, और किस रेट से, तो 240 के रेट से हम लोग सप्लाई कर रहे हैं। तो फैब्रिक फॉर शर्ट हो गया, एंटर कीजिए और एंटर करके एक्सेप्ट कर लीजिए। ये एंट्री आपकी हो चुकी है। नाउ फाइनली अगली एंट्री पर चलते हैं और अगली एंट्री क्या है, रिसीव करना है और ये रिसीव करना है पूरा का पूरा, तो कोई दिक्कत नहीं है। Receipt Note नंबर आपको गिवन है, 2 तारीख को आप रिसीव कर रहे हैं, तारीख यहाँ पे 2 डाल देते हैं। रिसीव के लिए F10 प्रेस करते हैं और Receipt Note के लिए यहाँ पर आ गए Receipt Note पर और Receipt Note करेंगे, लेकिन मोदी इंडस्ट्री के साथ करेंगे। तो मोदी इंडस्ट्री को ऑर्डर दिया था, ऑर्डर ट्रैक कर लेते हैं, एंटर करते हैं और control A and then control A. आप देखिए पूरा का पूरा ऑर्डर एज इट इज आ चुका है। और रिसीव करते समय एक गलती ना करें, यहां पर आप लोग Receipt Note नंबर जो कि आपका M I slash D N slash zero five seven जरूर लिखें, क्योंकि receipt note number is very important related to the, जिसे हम चालान नंबर भी बोलते हैं। एंटर करते जाइए और यहां पर एम आई डी एन लेना होगा आपको, और बहुत जरूरी है ये, आपको एम आई डी एन लेना होगा। और सिंपल तरीके से इस एंट्री को करिए एक्सेप्ट, और आप देख सकते हैं विदाउट एनी चेंज मैंने इस एंट्री को कर दिया है एक्सेप्ट और कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगली एंट्री पर चलते हैं। अगली एंट्री क्या है, रिजेक्ट करते हैं 30 मीटर्स फैब्रिक, तो ये Rejection Out है, तो यहां पर F10 प्रेस करेंगे और Rejection Out में आप एंट्री करेंगे। Rejection Out हमारे पास ये रहा और उसके बाद हम लोग एंट्री पास करते हैं। पार्टी का नाम Modi industry, Modi industry party लीजिए और तारीख बता दीजिए कि इस तारीख को आप रिजेक्ट कर रहे हैं जो कि 31 तारीख, तो 31/10 को हमने रिजेक्ट कर दिया मोदी इंडस्ट्री के साथ। नेम ऑफ आइटम हम बता देते हैं कि हमारा जो नेम है आइटम का वो है डेनिम फैब्रिक, तो डेनिम फैब्रिक हम लोग रिजेक्ट कर रहे हैं एम आई डी एन के अंदर से। कितना रिजेक्ट कर रहे हैं, 30 मीटर, और रिजेक्ट करने के बाद हमने किया इस एंट्री को एक्सेप्ट। फाइनली अगली एंट्री पर चलते हैं, एक और ऑर्डर प्लेस कर लेते हैं जो कि है तीसरा ऑर्डर, और यहां पर ऑर्डर देने के लिए आपको करना होगा कंट्रोल F9, कंट्रोल F9 करते हैं, ऑर्डर प्लेस करते हैं और कंट्रोल F9 प्रेस करने के बाद तारीख बताएंगे ऑर्डर का जो कि है 1/11, और बॉम्बे डाइंग के साथ ऑर्डर है, ध्यान रखिएगा। तो बॉम्बे डाइंग ले लिया है हमने पार्टी, और जैसे ही हमने बॉम्बे डाइंग लिया उसके बाद मुझे ऑर्डर नंबर बताना पड़ेगा, तो ऑर्डर नंबर हमें पता है कि तीसरा ऑर्डर है, तो पीओ लिखना होगा और पीओ लिखने के बाद स्लैश जीरो जीरो थ्री और यहाँ पे परचेज लीजिए और आइटम बताइए कि क्या-क्या ऑर्डर कर रहे हैं आप। तो यहाँ पर आप देख लीजिए आपको ऑर्डर करना है फैब्रिक फॉर ट्राउजर, तो फैब्रिक फॉर ट्राउजर आप ले लीजिए। यहाँ पर 31 दिन का टाइम है, डिलीवरी पीरियड आपका 31 दिन रहेगा, मेन लोकेशन आपका गोडाउन है, जहां पर आपको क्वांटिटी मंगानी है वो है चार सौ, तीन सौ नब्बे के रेट से।
तो 390 के रेट से आपने 400 मीटर मंगा लिया है। उसके बाद फैब्रिक फॉर ट्राउजर के साथ साथ आप फैब्रिक फॉर शर्ट भी मंगाएंगे, लेकिन फैब्रिक फॉर शर्ट आप मंगा रहे हैं कितने पीसेस और सॉरी कितने मीटर्स आप मंगा रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर बताइए आप 500 मीटर्स मंगा रहे हैं, तो 500 मीटर्स मैंने मंगा लिया है। रेट जो है आपका 250 है। एंटर कीजिए एंड देन एंटर करके आप इसे एक्सेप्ट कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों अगली एंट्री में क्या हो रहा है। अगली एंट्री में इसी को रिसीव किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों एक पॉइंट यहां पर आ रहा है कि रिसीव करते समय हमने जो क्वांटिटी थी उसे चेंज कर दिया है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस समय जब आप रिसीव कर रहे हो, यानी कि कंट्रोल ऑल्ट एफ नाइन से आप लोग Receipt Note बना रहे हैं, तो यहां पर दो तारीख तो आपने ले ली, लेकिन Receipt Note नंबर जरूर से डालिए जो कि बी डी डी एन है, B D D N slash zero six three ले लिया आपने जीरो सिक्स थ्री। उसके बाद यहां पर बॉम्बे डाइंग लीजिए और बॉम्बे डाइंग का तीसरा ऑर्डर आप देख सकते हैं जो कि आपको ट्रैक करना है, और एंटर कीजिए control A and then control A, और आपको इसमें करना है चेंजेस। तो यहां पर 400 की जगह 420 मीटर कर दीजिए। उसके बाद यहां पर 500 की जगह 530 मीटर कर दीजिए। देखिए सिंपल सा है चेंज, आपको बोला गया है क्वेश्चन में, तो आप चेंज कर दीजिए और रिसिप्ट करते समय आप चेंजेस कर सकते हैं। और अब चलते हैं अगली एंट्री पर। तो अगली एंट्री में रिजेक्शन है फिर से, तो आइए देखते हैं। रिजेक्ट करना है 15 मीटर फैब्रिक फॉर शर्ट, तो चलिए रिजेक्शन के लिए आप लोग कर लेते हैं Rejection Out. तो Rejection Out आप लोग करेंगे किससे, आइए देखते हैं F10, और F10 में Rejection Out के लिए आपको कंट्रोल F5 प्रेस करना है। तो Rejection Out किस डेट को कर रहे हैं ये बताइए। आप 1/12 को Rejection Out कर रहे हैं और पार्टी है आपकी बॉम्बे डाइंग, और बॉम्बे डाइंग पार्टी लेने के बाद आप बताइए क्या रिजेक्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों यहां पर आप रिजेक्ट कर रहे हैं फैब्रिक फॉर ट्राउजर, तो फैब्रिक फॉर ट्राउजर आप ले लीजिए और ट्रैक करिए, और यहां पर आप 15 मीटर रिजेक्ट कर रहे हैं तो 15 मीटर जरूर लीजिए और ध्यान से गलती ना करिएगा। एंटर कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए। उसके बाद आप देखें आपको इनवॉइस बनाना है मोदी का, क्योंकि अब मोदी के इनवॉइस की बात आती है यहां पर, तो मोदी जी के इनवॉइस की जो एंट्री है वो यहां पर होगी। तो अब आप F9 से Purchase entry करने वाले हैं। तारीख बताइए, जो तारीख आपको यहां पर यूज करनी है वो है 31/10, तो आप 31/10 को बिल बना रहे हैं। सप्लायर इनवॉइस नंबर MI/078 है और पार्टी का नाम मोदी इंडस्ट्री है, तो यहां पर आपने पार्टी का नाम मोदी इंडस्ट्री ले लिया, MIDN/057 आपने लिया, ट्रैक किया, एंटर किया। आप देखिए आपका पूरा का पूरा ऑर्डर यहां पर ट्रैक हो चुका है, जिसमें एडजस्टमेंट तो हो चुकी है लेकिन आपको इसमें थोड़ा सा चेंजेस करना है। देखिए आपको रेट क्वांटिटी तो सही दिखा रहा है लेकिन रेट में बदलाव किया है, जो कि रेट है 380 रुपए।
तो तीन सौ अस्सी रुपए का रेट है और अगर 600 की बात करें तो 600 मीटर के अंदर दो सौ चालीस रुपए दिया हुआ था, लेकिन 250 कर दीजिएगा। और एंटर करने के बाद ये छोटा सा चेंज इसमें दिया था और ये बिल आपका Create हो गया। इसी तरीके से आपको अगली एंट्री की बात करें तो अगली एंट्री में इनवॉइस बन रहा है, लेकिन ये इनवॉइस है बॉम्बे डाइंग का, और बॉम्बे डाइंग का इनवॉइस किस डेट को बन रहा है सबसे पहले ये देखना होगा। तो आपका बॉम्बे डाइंग का इनवॉइस एक बारह को बन रहा है, तो यहां पर एक बारह डेट डालिए और इनवॉइस नंबर जो है आपका B D slash zero eight five है और यहां पर बॉम्बे डाइंग पार्टी लीजिए और उसके बाद बी डी स्लैश ट्रैक कर लीजिए। Control A and control A करने के बाद आप यहां पर देखें तो 405 इसलिए आ गया because reason is that 420 में से 15 रिजेक्ट हुए और आपके पास 420 आपको दोबारा से कर देना है, क्योंकि उसने क्या किया है, इस प्रोडक्ट को ठीक करके इसे वापस भिजवा दिया है। बस आपको उसे 420 करना है और विदाउट एनी चेंज इस पूरी एंट्री को एक्सेप्ट कर लेना है। तो यहां पर जो माल डिफेक्टिव था उसे ठीक करके भिजवा दिया गया है, तो परचेज का बिल अब रियलिटी में उतने ही बन गया जितना भेजा गया था। तो ये Purchase entry भी हो गई है। चलिए बात करते हैं अगली एंट्री पे, जिसमें आपको Debit note देना होगा, क्योंकि कुछ सामान आपका बिल बनने के बाद भी वापस हुआ है और मोदी इंडस्ट्री का है। तो यहां पर आपको Debit note देना होगा, जो कि आप देंगे किस तरीके से। यहां पे देखिए आपको देना है, इसके लिए F10 press करिए और Debit note देने के लिए आपको यहां पे प्रेस करना है ऑल्ट F5 और ऑल्ट F5 में नॉट एप्लीकेबल लीजिए। उसके बाद तारीख बताइए कि तारीख क्या है आपकी, तो एक ग्यारह को एक Rejection है, तो एक ग्यारह को Rejection है किसके साथ, ये है मोदी इंडस्ट्री के साथ। तो यहां पर आप मोदी इंडस्ट्री ले लीजिए और यहां पर ट्रैकिंग कुछ नहीं आएगी, जैसा कि आप जानते हैं ट्रैकिंग आपका कुछ भी नहीं आता, और क्योंकि ट्रैकिंग सिर्फ और सिर्फ परचेज के बिल की आती है तो परचेज का बिल जहां पे भी दिखेगा वो ट्रैक करेंगे आप लोग। और यहां पर आपको फैब्रिक फॉर शर्ट लेना है और फैब्रिक फॉर शर्ट लेने के बाद नॉट एप्लीकेबल करिए, मेन लोकेशन करिए, उसके बाद क्वांटिटी बताइए कितनी क्वांटिटी है, तो यहाँ पर 10 मीटर आप रिजेक्ट कर रहे हैं 250 के हिसाब से। और उसके बाद साथ में एक चीज है एडिशनल कॉस्ट, जो कि आपको, अ, लाइन आइटम्स के नीचे यानी स्टॉक आइटम्स के नीचे लगानी है, और, अ, ये एक कार्टेज है साथ में अपने डिलीवर किया है, तो यहाँ पर आप एक लेजर Create करेंगे ऑल्ट सी से, जो कि एक कार्टेज है, और ये आपका कार्टेज जो रहेगा इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर पहुंच जाएगा। तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस लीजिए, जीएसटी नॉट एप्लीकेबल कीजिए, कंट्रोल ए कीजिए और अमाउंट बताइए कि कार्टेज का कितना है, दो सौ रुपए। तो यहां पर आपको सत्ताईस सौ रुपए का बिल सेटल करना होगा। किसमें से सेटल करना है, यहाँ पे एमआई वाले बिल में से ही सेटल करना है, तो यहाँ पे सेटल कर दिया है हमने, इट्स नॉट एन इशू। आइए लास्ट एंट्री पर चलते हैं जो कि हमारी है अगली, वो है मोदी इंडस्ट्री के साथ, अब बॉम्बे डाइंग के साथ है। तो बॉम्बे डाइंग के साथ जो ट्रांजैक्शन है वो दो बारह की है, तो दो बारह यहाँ पे डेट डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे बॉम्बे डाइंग ले लीजिए और पार्टी में ट्रैक नहीं करना है, जैसा कि मैंने बताया है आपको कुछ भी ट्रैक कहीं पर भी नहीं करना है।
तो यहाँ पर कंट्रोल ए कीजिए और उसके बाद आप यहाँ देखिए, आपको यहाँ पर क्या करना है, पार्टी फैब्रिक फॉर शर्ट जो है आप रिजेक्ट कर रहे हैं और नॉट एप्लीकेबल लेने के बाद आप मेन लोकेशन लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे बताइए कि 25 मीटर आप रिजेक्ट कर रहे हैं, किस रेट से आप रिजेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे बताइए। तो कार्टेज आपका कितना लगेगा इस केस में, आपको डेढ़ सौ रुपये कार्टेज का देना है और साथ में आपका जो बिल है वो इतने का बन गया है। और अब आप ट्रैक करेंगे तो आप जो ट्रैक करेंगे रेफरेंस वो रहेगा B D slash zero eight five, क्योंकि इसी बिल के अगेंस्ट में आप वापसी कर रहे थे। तो दोस्तों ये था सिंपल सा इनवॉइस। तो इस तरीके से हमारी सारी की सारी एंट्रीज कंप्लीट हुई हैं। एक बार मैं आपको दिखा देता हूं बैलेंस शीट और बैलेंस शीट में इसका क्या इफेक्ट पड़ा है और कैसे हमारे डेटर्स दिखाई दे रहे हैं और हमारे क्रेडिटर दिखाई दे रहे हैं। टोटल जो बैलेंस शीट है वो कुछ इस तरह की आ रही है। आप लोग भी प्रैक्टिस करिए, देखिए अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप लोग भी चेक कर सकते हैं कि किस तरह से आपको डेटर और क्रेडिटर Create करने हैं, ये देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर, अ, जो मोदी इंडस्ट्री है और उसके साथ ट्रांजैक्शन किया है तो मैंने आपको सब कुछ चेक करा दिया है। आप लोग चेक करिए, मैच करिए मेरे साथ जे-, जो भी ट्रांजैक्शंस मैंने की हैं अभी तक, आप लोग भी वो करके देखिए। अगली वीडियो में मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए thank you so much for watching my video. Have a wonderful day दोस्तों, हैप्पी लर्निंग, बाय।